तो हेलो नमस्कार वाला विद्यार्थी मित्रो फरिवार आपस्वरुनों हादिक स्वागे छे आपने पोतान यूट्यूब चैनल एलेके योगी गुजरादी पर एवा मोस्ट आईंपी प्रष्णों छे एनी अंदर थे निकलतु व्याकरण एब दीज आखा चैप्टर ने लगती आपने चर्चा करवना छी तो मित्रो वीडियो शरू धाई ने ए पहला आपनी संस्क्रूती प्रमाणे तमारे वीडियो ने लाइक करी देवानू छे तमार इश्वर सर्व व्यापी जेना लेखकनू नाम छे आनंद शंकर ध्रू जेनो साहीत्य प्रकार चे चिंतन निबंध औने आ प्रक्रण आचेप्टर लेवामा आव्यू छे हिंदू धर्मनी बाड पोथी माथी आईएमपी हेतु लक्षी प्रष्णों खास पुछाई शके वो प्रष्णा छे के आपड़ा अभियास मां कयू एवू प्रक्रण छे के जे माँ श्वर नी सर्व व्यापकता बतावामा आईवी छे तो मित्रों आपड़ा अभियास मां एवा बे प्रक्रणों छे एवू कईू गद्य छे के जे माँ इश्वर नी सर्व व्यापकता दर्शावामा आवी छे तो एमाँ आउशे इश्वर सर्व व्यापी एवू पूछे के के कईू पद्य छे जे माँ इश्वर नी सर्व व्यापकता दर्शावामा आवी छे तो एमाँ आउशे अखिल ब् पद्वी आपेली छे, बनारस मात येने कई पद्वी मडेली छे, पुछाईश के वो खास IMP प्रश्ण चे, तो बनारस युनिवर्शिटी तरफ थी आनंद शंकर ध्रुव ने डॉक्टर ओफ लिट्रेचर नी पद्वी मडेली छे, येर बची एना अन्य महत्वना पुस्तक अपेली छे, तो चो कसी एनो पण मित्रो तमें अभ्यास करजोने हवे, आपने वाद करिये इश्वर सर्व व्यापी चेप्टर नी अंदर, जे इश्वर नी सर्व व्यापक्ता बतावा मावी छे, समगर विश्व इश्वर नूज बनेलू छे, समगर विश्व मां दाहर नो थी समवाद आत्मक शैली मां, के विरिते रजु कहिरू छे, समवाद आत्मक शैली मां आव आतने आखी एमने रजु करी छे, आपने चेप्टर नी शरुवाद करिये लेख कहे जे के, आजे एक विशाड वडनी घटा नीचे धर्मशिक्षर नो वर्ग बेठो छ के नी घटा नीचे, वडना वर्ग बेठो छे, शिक्षके गई काले प्रश्न करनार, एमा करनार शब्द छे, एखास खाली जग्या मां पूछाई शके, एवो क्रुदंत छे, करनार, और मित्रो पाचण नार प्रती आवे छे, एकले एक क्रुदंत बन छे, भविश्य तो खास दरेके दरेक चेप्टर हो, दरेके दरेक व्याकरण नो बेत्रनवार विडियो नो अभियास कल लेश, अटले मित्रो सररता थी वगर वांचिये, तम्हें बहु सारा माक्ष लाई शक्षो, तो अपने वाद करिये एक्षके, गई काले प्रश्न करनार प्रश्न पुछियो, खास पुछाई शके हो, एक वाद केमा आविश चके है प्रश्न, के विद्यार्थी शिक्षक ने शुँ प्रश्न पुछियो, तो विद्यार्थी कहाचे, पर्मेश्वर नीज शक्ती थी सगडू जगत चाले छे, पन ए जगत पर्मेश्वरे शेमा उत्पन करियो अशे, एमा जे सगडू शब्द चे, ए विशेशन बन से, पर्मेश्वर नीज शक्ती थी सगडू जगत चाले छे, एमा सगडू शब्द चे, एमित्रो विशेशन बन से, अने विद्यार्थी ये सुम प्रश्न पुछियो, के साहिब तमें केता हो छो, के प पर्मेश्वर नीज शक्ती थी जा सगडू जगत चाले छे, पन पर्मेश्वर ने जगत सजवा माटे बहार कई पन सोधवा जवू पड़तू न थी, कडिया सुथार ने घर बांधवा माटे पत्थर माटी के लाकडा लेवा जवू पड़े छे, कारण के एवा काम माटे पर्मेश्वरे जे साधनों करी मुक्या छे, तेनों मात्र ए उप्योग करी शक्ये चे अवे जुओ, येने बहु सरस्मजना उदाहर नापी न समझावयू, कहे चे के जेवरीते सुथार ने लुहार ने कोई वस्तू बनावू होई, तो एने अन्य वस्तू नी जरूर पड कडिया ने मकान बांधू छे, तो पत्थर, इट, सीमेट नी जरूर पड़ छे, आब धाने शुकाम जरूर पड़े चे, कारण के एनू निर्मान पण इश्वरे करियू छे, समझ गधू कोणनू बनावेलू छे, इश्वर रेज ए वस्तू बनावा माटे ए वस्तूनू न करी सके छे, मात्र आएमपी शब्द छे, निपात बन्से, मात्र शब्द आइया बन्से, निपात कहे छे के, तेनो मात्र ए उप्योग करी शके छे, तेवोनी शक्ती परमेश्वर नी जेवी अननत अने अमाप न थी, आ सूथार लुहार एनी शक्ती परमेश्वर जेवी अ अमाप ना थी एटले आ सुथार लुहार ने अन्य वस्तूनी जरूर पड़े कारण के ए अन्य वस्तूनु निर्माण पण इश्वरेज करेलू छे अनन्त कोने केवाई जेनो कोई अन्त नथी तेवू एने एक शब्द मा केवाई अनन्त अन्त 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 अमाप न थी एमने बहार ना साधरोनी जरूर पड़े छे पन परमेश्वर्तो अमाप शक्तिवाडा होवा थी सगडू पोताना माथिज उत्पन करी शके छे आ उपर हुँ तमने एक प्राचिन पुस्तक माथी वार्ता कहू ते सामडों कहे छे के आ वस्तुने समझावा माट हुँ तमने एक प्राचिन पुस्तक माथी प्राचिन एटले जूनू अने प्राचिन नू विरुधार्थी थाशे अर्वाचिन आखु आक्या केम बन से ए उपर थी हुँ तमने अर्वाचिन पुस्तक माथी वार्ता नहीं कहू प्राचिन नू बनी जाई अर्वाचिन हका पूर्वे गणा समय पहला आवाज एक वड नीचे उद्दालक नामे एक ब्रहमन जुपणी बांधी ने रहतो होतो आव ब्रहमन खुब विद्वान हतो उद्दालक नाम जुद्दालक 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 नाम जनोई यगनो पवित दिधापची तरत कुमारे गुरुने घेर जै विद्या भणवी एवो असल आपणे तिया रिवाज हतो पन आ छोकरों 12 वर्षनों थयो त्या सुधी गुरुने घेर गयो नहीं पहलाना समयमा आपणे तिया रिवाज हतो के बाड़क नेक जाहे राजानों होई के कोई पन राजा होई रंक होई कोई पन बाड़क होई ए साथी आठ वर्षनो थाई एटले एने यगनो पवित दारन करवामा आऊतू अने पचि एने गुरुना घरे गुरुना आस्रम मा अने तियां शिक्षन प्राप्त करे विद्या प्राप्त करे पन कहें चेके यगनों पविद्धा पछी तरत कुमारे गुरुने घेरुने घेर जय विद्या भणवी जयी छे ए सबंदक भुथकृदंद बंचे गुरुने घेर जय विद्या भणवी एवो असल आपणे तिया रिवाज हतो, पन आ छोकरो 12 वर्षनो थयो, त्या सुधी गुरुने घेर गयो, नहीं एक दिवस पिताये, खेद पामी, खेद एटले दुख पामी ने, श्वेत केतुने पोतानी पांसे बेसाडियो, अने कहियो, पुर्वे एक विद्वान ब्राहमन हतो, विद्वान पंडि पच्छी, एने गुरुने घेर जैने विद्वान प्राप्त करवी पड़े भनवू पड़े, पन श्वेत केतुने भनवू गम्तु नई, एटला माटे श्वेत केतु बार वर्षनो थयो, त्या सुधी गुरुने घेर भनवा न गयो, अने पच्छी एक दिवस उद्दा ल जो हजु आपणा कुड मा कोई भनिया वगर नो रहियो न थी, तु गुरुने घेर जै विद्द्या भनिया वे तो बहु शारू थशे, आ कोमड पन सचोत ठपकानी श्वेत केतुना मन उपर खुब असर थय, मित्रो, आजे आपणे आखो जे पेरेग्राफ नो अभियास करियो, आ पेरेग्राफ विचार विकास माटे खास आएमपी छे, पांच माक्ष नो आपेरेग्राफ तमारो बनी शके छे, एटले खास टिक करने रागजू, आए वाक्कियों चे बधाई क्रम्मा खबर होई, तो तमें पांच माक्षन विचार विकास काड कथन रिती प्रमाने जी आपड़े बनावान होई जे एने सरण तथी बनावी शक्की। सचोट ठपकानी श्वेत के तुना मन उपर खुब असर थाई ए दूर देश गुरुने घेर विद्या भनवा गयो बार वर्ष शुधी ए गुरुने घेर रहियो औने अनेक प्रकारनी विद्या भनियो विद्या भनियो त्यारे जाने बदलायज गयो होतो सचोट रहियो त्यारे पुर्ण रिते बदलायज गयो होतो ने शुम बदलायो होतो पेला ए अभन हतो तोफानी हतो पन निराभीमानी हतो अभिमान वगर नू एने एक शब्दमा कहवाई निराभीमानी हवे इ विद्वान अने ठरेल अटले शांत बुद्धीनो गंभीर थयो छे पन केवो थैग्यो छे अभिमानी अने अकड थयो छे अकड़ाईने चाले चे अने अभिमान आविग्यो छे पोताना ग्नान नू पोताना शिक्षण नू हवे इने अभिमान चड़ियो छे कैजे के हवेते विद्वान औने ठरेल पन अभिमानी औने अक्कड देखायो पितायो जोयू एमना पिता एटले के उद्धालके जोयू के मारो छोकरो बहु भणियो छे पन हजु एने खरा धर्मनु प्रभुना ग्नाननु शिक्षण मडियू नथी एना पिताये जोयू के मारो दिकरो भणियो तो बहु छे एने शिक्षण को घणू मेड़ू छे पन हजी एने साच्चू शिक्षण खरू शिक्षण खरू एटले साच्चू एमा खरू शब्द विशेशन पन बंसे हजी एने खरू शिक्षण धर्मनु शिक्षण एने हजु सुधी मड़ियू नथी प्रभुना अग्नाननु शिक्षण एने मड़ियू नथी तेथी पिताये एने पांसे बेसारी कहियू पिताये एने पांसे बोलावियो औने पांसे बेसारी ने कहियू श्वेत केतू तारी बुद्धी तो बहु केडवाई छे तू विद्या भणियानु अभिमान बहु राखे छे औने देखाई छे पन हूँ तने एक प्रश्न पूछू तेनो उत्तर दे ते कदी तारा गुरु ने ए प्रश्न करियो छे के गुरुजी एवो कयोप दार्थ हशे के एकने जानी लेवा थी सर्व काई जानवामा आवी जाई ह insists श्वेत के तुना पिता एटले के उद्दालक श्वेत के तु पांसे आविया औरने कहिऊ के बेटा तु बहु भनियो छो बहु तारी अंदर शिक्षन बहु आविग्यू छे केड़व लिदी छे तरु अभिमान बहु आविग्यू आविग्यू छे तु भनिया नू श प्रश्ना पूछियो चे के एवो कयो पदार्थ छे के जेने एकने जानी लेवा थी सर्व वस्तुओनी माहीती मड़ी जाए बद दी वस्तुओनू आपने गनान थाई जाई अने श्वेत के तुए कहियू पिता जी एकने जानिया थी ते वड़ी बद्धानू गनान शीरीते थाई श्वेत के तुने पण अवे नर्शम जानू अने एकने जानी लेवा थी सर्व नुगनान थाई जाई एमना पिता बोलिया जो भाई आ माटी छे एमना पिता एनने समझावे चे के जो भाई आ माटी छे आ एक माटी ने पूरे पूरी जानी लईए तो माटी ना घड के इट वगेरे जे जे पदार्थो आमाथी थाई छे ते सर्व आपने जानी सक्के। के इट वगेरे जे जे पदार्थो तेमा थी बने छे ते सर्व आपने जानी सक्के। तो लोढ़ाना बनेला सर्व पदार्थो आपना समझवामा आवी जाई कारण के लोढ़ा माथी बनेला सर्व पदार्थो नाम मात्र जुदा छे खरी वस्तू तो लोढ़ू जे पिताये विजू किदू? के तुँ खाली अपने एक खाली लोढ़ाने जानी लईए तो एमा थी बनता आनेक ओजारो के कोई पन साधन जे लोखंड मा थी बने छे ए बद्धू बद्धाने आपने वोड़की शक्ये कारण के एना घाट अलग छे, रूप अलग छे, स्वरूप अलग छे, मुड तो लोढ़ू जे छे, तो अहिया, एमना पिता उद्धा लख, श्वेत के तुने समझावेशे, दुनिया मा एवी कई वस्तू छे, के जेने एक ने जानी लेवा थी, सर्व वस्तू ओनी जान थाई जाई, आगड श्वेत के तु बोल्यो, पिताजी, त्यारे मारा गुरू ये तो मने एवो कोई पदार्थ बतावियो न थी, के जे एक ने जानी आ थी, सगडानू गनान थाई जाई, सगडू एटले बद्धू, श्वेत के तु बोले छे, के पिताजी, मारा गुरू ये तो मने एवो कोई पदार्थ बतावियो ज न थी, के जेने एक ने जानी लेवा सर्वनु ग्नान थाई जाई मने लागे छे के ए पदार्थ विशे पोतेज तेवो मारा गुरुजी जिकदाच ए पदार्थ विशे जानता नई होई जो जान होत तो मने शामाटे ना कहे माटे पिताजी तमेज मने कहो एना श्वेत के तुए कहिऊ के पिताजी तमेज मने क्योने के आ जगतने समगर संसार ने जानी लेवा माटे एवो कयो पदार्थ छे के जे एकने जानी लेवा थी समगर ब्रम्हांड नू सगडा जगतनू आपने जनान थाई जाई अने एना पिता कहे छे पिताए कहिऊ ए पदार्थ ते स्वयम परमेश्वर चे समझ्जो एवो कईयों पदार्थ चे के जे एक ने जानी लेवा थी सर्व वस्तु अनूं सगणा जगत नूं आपने गणान थाई जाई अने इना पिताए कहिऊ ए पदार्थ ते परमेश्वर छे कईयो छे इपदार्थ परमेश्वर छे जेम घडो वगेरे माटीना बनेला छे घरेना वगेरे सोनाना बनेला छे छरी तलवार वगेरे लोडाना बनेला छे तेम आ सर्वपदार्थो परमेश्वर ना बनेला छे चा पर्मेश्वर ना बनेला छे पर्मेश्वर नी इच्छा थाई के हुँ एक छू ते बहु थाव अने एम इच्छा करिने एने पोतेज प्रुत्वी पाणी तेज वगेरे धारन करिया अने आश्रुष्टी थाई समझ जो शू एमना पिताय कहिऊ आखु सघडू जगत छे एक को नू बनेलू छे इश्वर नू बनेलू छे पर्मेश्वर नू जबनेलू छे पर्मेश्वर शामाटे समगर सुष्टी नू निर्मान करियू छे कहे चे के इश्वर नी इच्छा थाई के हुँ एक छू ते अनेक थाव एक नू विरुद्धार्थिशू धाई अनेक कहे जेके परमेश्वर नी इच्छा थैके हुँ एक चु ते अनेक थाव अने एम इच्छा करिने एणे शेनू निर्मान करियू प्रुत्वी पाणी तेज वगेरे धारन करिया अने आ समगर सुरुष्टीनू निर्मान थैयू अने ते पची पितावे पुत्रने परमेश्वर स्रबंधी विशेश ग्नान आप्यू खाली विद्या भणिया पची पुत्र अभिमानी थैगयो हतो ते परमेश्वर स्रबंधी ग्नान थता नम्र थैयो अने एणे खरी जानवानी वस्तु जानी मात्र विद्या भणवा थी जे अभिमानी थाईगियो तो श्वेत केतू एना पिताये एने परमेश्वर्नु ग्नाना प्यू अने परमेश्वर्नु ग्नान मडता ए वधारे नम्र थयो विनम्र थयो अने एने साची खरी जानवानी वस्तु जानी अने बिजे दिवसे पन ए जाड नीचे फरिवार धर्म शिक्षण नो वर्ग बरायों छे विद्यार्थी ओ बेठा छे सामें शिक्षक बेठा छे आ उद्धालक औने श्वेत केतुनू उदाहरन कोण आई पूतु याद जने विद्यार्थी ये शिक्षक ने प्रश्न पुईछो तो के इश्वरे आ समगर शुष्टी नू निर्मा श्रेमाथी करियू छे इश्वर नूज बदू बनेलू छे इश्वर ने इच्छा थाई के हूँ एक छू तो ए माथी अनेक थाओ अने एवो निर्णे करिने एम पोतानी जात मातीज परमेश्वर मातीज समगर सुष्टी नू निर्मान थाईू छे बिजे दिऊशे पन ए शिक्षक एनी सामे विद्यार्थियो बधा एक गटादार वडणी नीचे बेठा छे जेम परमेश्वर माती आ सुरुष्टी नी रचना थाई छे एम वड़ माती अनेक वडवाईयो फेलाई छे वडणी अंदर जोला वेला तमें जोया छे एन शू केवाई वडवाई कहे जेम प्रभू माती आ सर्व सुरुष्टी फेलाई छे एम वड़ माती वडवाईयो फेलाई हती वड़ उपर लाल लाल पुषकड टेटाओ बाजेला हता वारमवार पूछा तो आग शब्द समू मा वारमवार पूछाई छे टेटा वड़ ना व्रुक्ष मा थतु फड़ एने एक शब्द माँ कहवाई टेटा कहे छे के वड़ उपर लाल लाल पुषकड लाल लाल अने पुषकड आ बन्ने विषयशन छे खाली जगिये मा कोई पन एक आवी शके कहे जे के वड़ उपर लाल रंग ना पुषकड खुब वधारे मात्रामा टेटा बाजेला हता एमा आवीने शब्द बन्चे सबंधक भूत क्रुद्धंद कहीचे के तेने खावा माटे तिया अनेक पक्षिवो आवीने बेठा हता वरुक्षनी नीचे पन पवन अने पक्षिवो ये पाडेला पुषकड टेटा विखरायेला हता अने बिजे दिउशेपन आपणे जोएचे का आवीजरीते शिक्षन नो धर्म शिक्षन नो वर्ग भरायो छे विद्यार्थी बेठा चे निसामय शिक्षक बेठा चे एनी नीचे बेठा चे घटादार वड ना वरुक्षनी नीचे बेठा चे अने वडमा कईू फड़ छे लाल लाल पुषकड प्रकारमा टेटा बाजेला छे ने बिजे दिऊशे पण आविजरीते धर्म शिक्षण नो वर्ग भरायो छे फरिवार विद्यार्थी कोई प्रश्ण करशे अने शिक्षक एनो जवाब आपशे पण एनी चर्चा आपणे बीजा भागनी अंदर करीशू पिल्ला भागने मित्रो आपड़े अहिया सुधिज राखवाना चीए वीडियो पसंद पड़े ने तो तमारे ने लाइक करी देवानू छे तमारा मित्रो ने शेर जरूर कर जो औने चैनल सब्सक्राइब न करेली होई तो तमे जरूर थी स सब्सक्राइब कर ले जो बेल आइकोन ने बदू दबावी दे जो वित्रो फरिवार आउता पार्ट मां मड़ी शो त्यां शोदी आउजो वाई वाई जै हेन उन्दे मात्रम